नमस्कार, दनगरी न्यूज में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ प्रियंका मात। राजिस्थान यानि की राजा का स्थान और राजा बन कर राज करने वाले राजपूतों का स्थान। राजिस्थान का इतिहास ही राजपूतों का इतिहास रहा है। संक्याबल में अन्य जातियों से कम होने के बाब जूप प्रते निदित में राजपूत सभी पर भारी पड़ते हैं यही कारण रहा है कि कोई भी पार्टी इनकी अंदेखी नहीं करती 2018 की विधानसमा चुनाओं में बीजेपी की हार का सबसे बड़ा कारण राजपूतों की नराजगी रही 2023 में भी बीजेपी के हाल हिमेद किये गए फैस्टों से यही लग रहा है कि पार्टी राजपूत वोटों को लेकर कन्फ्यूस है या दबाव में है पूर्मुख्यमंत्री और बीजेपी के संसाफ़कों में से एक रहे भैरो सिंग शिखावत के दमाद का टिकेट करने के बाद पार्टी हर बड़ी में दिख रही है मराना के वंशर्ष विश्विरास सिंग मेवार और करनी सेना के संसाफ़के पुत्र भवाने सिंग कल भी तो वोटिंग के एक महीने पहले आनन फानन में पार्टी में शामिल कराने से तो यही लग रहा है सबसे पहले जान लेते हैं कि आखे राजपूत निर्नायक क्यों होते हैं राज़स्तान में राजपूतों की संक्या पुल आठ से दस प्रतिशत के बीच रही है जो अपने प्रतिद्वंदी जातियों जाटों और गूजरों के मुकाबले काफी कम है पर राज़नतिक हैसियत का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि राज़स्तान के करीब 120 विधानसभा सीटों से राजपूत समुदाय के प्रतियाशी कभी न कभी अपना परचम लहरा चुके हैं कहने का मतलब ये है कि जिन सीटों पर इस समुदाय की संक्या कम है वहां से भी राज़पूत चुने चाते रही है 2014 में बीजेपी के कद्दावर नेता जस्वन सिंग का टिकेट कटने से शुरू ही राजपूत समाज की नराजगे दिन प्रति दिन बढ़ती गए वसंदरा सरकार के समय राज कुमारी दिया कुमारी के हूटल का प्रकरण आननदपाल के एंकाउंटर साम राव प्रकरण चतुरसिन एंकाउंटर आधी को लेकर राजपूतों में राज़े सरकार के प्रतिजर नराजगी पैदा हुई वो 2018 के चुनाओं में नज़र आई इसके साथ ही गजेंदर सिंग शिखावत को प्रदेश अध्यक्ष नहीं बनाए जाने को लेकर राजपुतों में नराज की रही है समुदाय में ऐसा संदेश गया की प्रदेश की तत्कालीन सीयम असुनर राजे के विरोत के चलते अपेक्षा करत कम लोक्रिय चेहरा मदल लालसैनी को राजेसान विजेपी का अध्यक्ष बनाया गया है यही सब कारण है कि कॉंग्रेस से अधिक विजेपी ने राजपुतों को टिकेट बांटा पर वोट कॉंग्रेस से अधिक नहीं पास 2018 चुनाव मिली हार के चलते बीजेपी संगटन करीब दो साल पहले से ही राजपुत समुधाय को मनाने में चुट किया था 2022 अगस्त में दुर्गादास राठोड परनाधाय की मूर्टी का नावरण राजपुत समाज को संदेज देने की कोशिश शिरूपी गई थी पाद में प्रदेश के तीन बार सीम रहे बहरो सिंग शिखाबत का सौवा जनम दिन बड़े पेमाने पर करने की यूशना बनाए गई राज़सान विधान सभा में प्रतिपक्ष के नेता गुलावचन कटारिया को खटा कर उनकी जगए राजपूत समुदाय के राज़िन सिंव राथोड को प्रतिपक्ष का नेता बनाया गया महरानी दिया कुमारी को हर मोचे पर फ्रंट पर रखने का संदेश दिया जा रहा है ये भी कहा जा रहा है कि अगर प्रडेश्वें बीजेपी की सरकार बनती है तो महरानी दिया कुमारी मुख्यमंत्री बन सकती है इस तरहे राजवी की सीट से जैपुर की महरानी दिया कुमारी को लड़ाय जारा है दिया कुमारी को विजल हर नगर जैसी सेफ सीट क्यूं दी गई है ये तो पार्टी ही बता सकती है पर टिकेट कर टेपर नर्पर सिंग ने अपनी नराज़गी खुल कर जाहिद कर दी राजवी दिया कुमारी की राजनेतिक योगता को लेकर सवाल इठा दे रहे हैं कहते क्योंगी कारे करताओं उसे पहचान नहीं है नय समवाद है उन्हें उतार कर पार्टी क्या हासिल करना चाहती है वसंदरा को पार्टी में किनारे लगाने से राजबूत नराज तो नहीं है पर अगर चुनाव के अंत तक वसंदरा को पार्टी समाल नहीं पाती है तो ये तेह है कि वसंदरा राज पूतों को नराज कर सकती है महरानी दिया कुमारी और वसंदरा राज में बहुत बड़ा अंतर है वसंदरा बीजेपी की बहुत तुरानी कारे करता रही है बीजेपी और राजिस्तान की रंग रंग सेवा के पे उन्होंने पार्टी को राजसान में ख़ड़ा करने के लिए फूप असीना भाया है और सबसे बड़ी बात तो खुद कोक शत्रे की बेटी भी कहती रही है तो वसंदरा को दरकिनार करना कितना नुकसायं दायक होगा ये देखने वाली बात होगी और अगर वसंदरा को मनाया भी जाता है तो CM Face के तौर पर उतारे बगेट वो मानेगी नहीं और कमल के चेहरे पर टुनाव होना है और जीतना कितना भारी पेड़ेगा ये देखने वाली बात होगी अभी के लिए फ्लाल इतना ही नमस्कार